दोस्तों न्यू fold 5 लॉन्च हो गया है सैमसंग का। पता लगाते हैं लास्ट ईयर से कितना ज्यादा इंप्रूवमेंट इसके अंदर हुआ है और क्या हमें fold 4 से fold 5 के अंदर अपग्रेड करना चाहिए। लेट्स फाइंड आउट दोस्तों। मेरा नाम है पुनीत, आप देख रहे हो IMDPS। दोस्तों इनिशियल फील देखी जाए तो दोनों ही फोन जो फ्लिप 5 आया है और ये जो fold 5 आया ना, हल्के कर दिए हैं यार। जो इसकी चौड़ाई है 2.4 mm पतली कर दी है और हिंज काफी छोटी कर दी है। यहां से काफी उठी हुई हिंज थी, अब बिल्कुल मिनिमम कर दी है। पिछली बार आप देख सकते हो कितना गैप था, ये फ्लिप 4 है और ये फ्लिप 5 है, कितना गैप था आप खुद देख लो। डिजाइन के अंदर आप रिफाइनमेंट बोल सकते हो काफी हुई है। मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था ना फोन से, मैं चाह रहा था कि ये फोन ऐसा ऐसा हो जाए, थोड़ा सा चौड़ा हो जाए, फोन जब मैं बदलता हूं तो मेरे को महसूस ना हो। तो मैंने कुछ अजीब सा फोन हाथ में ले लिया है, ज्यादा पतली है और ज्यादा लंबी है, थोड़ा अजीब सा रेशो बनता है। कुछ भी वीडियोस वगैरह चलाओगे तो भी आपको दिक्कत होगी, टाइपिंग करोगे तो भी आपको छोटा सा कीबोर्ड मिलेगा जिसकी अब आदत नहीं रही है। दो हाथ से तो कैसे ही टाइपिंग करोगे, सिंगल हैंड में भी आपको यूज टू होना पड़ेगा। और अगर आप सेकेंडरी फोन यूज कर रहे हो तो एक में आप थोड़ी चौड़ी स्क्रीन में टाइपिंग कर रहे हो, एक में कम वाली में, तो उसमें तो आदत पड़ना ज्यादा ही मुश्किल हो जाएगा, बहुत मिस्टेक्स करोगे आप। आपको इसके अंदर I P X eight resistance मिलती है, जो कि आप इसको पानी के अंदर डुबा सकते हो बट मिट्टी से नहीं बचा सकते। वैसे ये जो आउटर डिस्प्ले है 120 हर्ट्ज की है, तो लास्ट ईयर भी 120 हर्ट्ज की थी। जो साइज लास्ट ईयर मिल रहा वही साइज इस साल मिल रहा है और डिस्प्ले के अंदर कोई भी नई चीज ऐड नहीं की है, सेम एज इट इज पुराने वाला सिस्टम चल रहा है। क्या आप बता सकते हो कौन से वाला fold 4 है और कौन से वाला fold 5 है? मैं आपको इसके अंदर निशानी बताता हूँ। आपको fold 5 के अंदर कैमरा की फ्लैश है ना, आपको साइड में मिलती है, और fold 4 के अंदर आपको कैमरा की फ्लैश कैमराज के नीचे मिलती है। फिर भी आपको वॉक अराउंड में करा ही देता हूं सारे फोन का। डिस्प्ले जो है सेम एज लास्ट ईयर है, तो ज्यादा इंप्रूवमेंट वाली बात नहीं है आउटर डिस्प्ले के अंदर। फिंगरप्रिंट अभी भी साइड में मिल रहा है आपको, और मेरे को लगता है कि सबसे बढ़िया जगह यही है फिंगरप्रिंट लगाने की। हिंज को जब आप खोलते हो तो थोड़ा मेरे को टाइट फील होती है, इतनी ज्यादा टाइट मेरे को अच्छी नहीं लगती। इसके अंदर काफी स्मूथ एक्सपीरियंस होना चाहिए। एप्पल के लैपटॉप होते हैं, आप उसको खोलते हो अच्छे से तो उसके अंदर ना सेटिस्फेक्शन वाली फील आती है, बट ये कुछ ज्यादा ही हार्ड है, बहुत ज्यादा हार्ड है। कई बार तो ऐसे नाखून डाल के निकालना पड़ता है। अंदर वाली डिस्प्ले के अंदर जो सबसे मेजर इंप्रूवमेंट हुआ है वो हुआ है निट्स के अंदर। बाहर की जो पीक ब्राइटनेस इसकी है 1750 निट्स की अब ब्राइटनेस हो गई है इसकी, तो आउटडोर विजिबिलिटी में ये बहुत सुपर्ब हो गया है। और 120 हर्ट्ज की है, 1 टू 120 हर्ट्ज जाती है। और जो कैमरा अंडर द डिस्प्ले है इसके अंदर वो भी उतना ही छुपा हुआ है, कुछ ज्यादा चेंज नहीं है। डिस्प्ले जो है वो भी एज इट इज ही है, और जो बीच में क्रीज है ना वो भी एज इट इज है। मेरे हिसाब से बताऊं मैं आपको, प्लास्टिक ही है ये, बट इसको ग्लास्टिक बोलते हैं। और 20% और ज्यादा मजबूत कर दिया है जो कि वो बोल रहे हैं, और बीस परसेंट को कैसे ही कैलकुलेट करूंगा मैं, मेरा तो वैसे ही मैथ में आंकड़ा खराब है। जो कैमरा है ना भाई, मीटिंग वगैरह के लिए तो फिर भी काम आ जाएगा। चार मेगापिक्सल का है, कोई ज्यादा यूजेबल नहीं है। फोल्डिंग फोन के अंदर ना एक पंगा है इसके अंदर, इसको ऐसे देखोगे तो इतना फुल स्क्रीन में है, ऐसे देखोगे तो इसके अंदर इतना फुल स्क्रीन में है, ऊपर की जगह वेस्ट ही होती है। अगर आप जूम कर दोगे तो एक ही करेक्टर दिखेगा, दूसरा नहीं पता चलेगा भाई झगड़ा हो रहा है तो मुक्के किसके लग रहे हैं और बात कर रहे हैं तो किससे कर रहे हैं। तो ये थोड़ा सा लोचा है इसके अंदर। जो नॉर्मल फोन का साइज होता है ना, आप देख सकते हो दोनों फोन के अंदर फुल स्क्रीन में चल रही है। ये फोन 7.6 इंच का है, तो देखना दोनों के अंदर सेम वीडियो चल रही है। अब ऐसे करके देख लो तो भी आप देख लो कितना फर्क है। ये 6.7 इंच है, ये 7.6 इंच है, दोनों के अंदर आप देख सकते हो कि आपको लगभग सेम एक्सपीरियंस देखने को मिल रहा है। ऊपर की जगह यूजलेस है। तो कुछ ऐसा तरीका निकालना चाहिए जिसमें रेशो जो है ना इसका सही हो जाए। बाकी आप एक्सेल वगैरह चलाते हो तो उसके अंदर ये फोन की स्क्रीन काफी यूजेबल निकलती है। परफॉर्मेंस तो इतनी स्मूथ है, अंदर वाली डिस्प्ले आप यूज करो या आप बाहर वाली डिस्प्ले यूज करो, परफॉर्मेंस आपको अल्टीमेट मिलती है। और साथ में आपको डॉक वाला फीचर मिलता है। यहाँ पे छोटे छोटे आइकन है। अब जैसे वन यूआई है, बाहर के फोन के लिए अलग यूआई है, अंदर आप खोल लेते हो तो अलग यूआई है। इस फोन के अंदर दो यूआई है। इसके अंदर आपको वेब जैसा एक्सपीरियंस मिलता है, आपको यहाँ पे एक डॉक मिलता है, तो आपको कुछ भी खोलना होता है आप लिटरली यहाँ से क्लिक कर करके खोल सकते हो। जैसे आपके विंडोज के अंदर रहता है, जैसे आपका मैक के अंदर रहता है, वो वाला एक्सपीरियंस थोड़ा सा टच देने की कोशिश करते हैं, आपको थोड़ा लैपटॉप वाली फील आए। स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 चिप मिल रही है मेड फॉर गैलेक्सी वाली, और आपको UFS 4.0 DDR5X RAM आपको मिल रही है। बारह दो सौ छप्पन का बेस वेरिएंट है, लास्ट ईयर की तरह ही बारह वन टीबी तक ये जाता है, लास्ट ईयर भी ऐसा ही था। तो स्पेक्स के अंदर कुछ ज्यादा बम्प नहीं आया है। परफॉर्मेंस के अंदर आप बम्प लगा सकते हो, यूएफएस तेज चलती है, अब 4.1 डाल दिया। अपने को normal day to day use में पता नहीं चलेगा, पिछले वाला भी बहुत ज्यादा तेज था। अगर आप लोडिंग वगैरह करते हो, ऐप लोडिंग वगैरह, अलग ही लेवल की स्पीड है, मजा आ जाएगा आपको। चार मेजर अपडेट आपको इसके अंदर एंड्रॉइड की मिलेगी। 13 चल रहा है इसके अंदर, 14, 15, 16, 17। अगर आप इसके अंदर स्प्लिट स्क्रीन यूज करते हो तो तीन तो मैंने ये ऐसे डाल दी और बाकी इसके ऊपर ऊपर लगा लगा के कितने भी छोड़ दो। अब देखो पांच स्क्रीन एक टाइम पे चल रही है, इनको इधर उधर कर लो, डेस्कटॉप वाला एक्सपीरियंस हो गया ना। अब इसके अंदर आप अनलिमिटेड कर सकते हो भाई, कितनी भी ऊपर नीचे कर लो, आपके पास जितनी भी ऐप है ना सारियों को उठा उठा के यहाँ पे रख लो। कितने दिन करोगे भाई, बोर हो जाओगे। दे रखे हैं फीचर दे रखे हैं, बट हाँ ठीक है, अगर आपके पास डेढ़ लाख रुपए तो आप स्वाद ले सकते हो जिंदगी के। आपको बैटरी भी लास्ट ईयर वाली मिल रही है भाई, ये कुछ भी नहीं बदलना चाहते। चौवालीस सौ एम एच की बैटरी है, वही लास्ट ईयर वाली। जो प्रोसेसर है उसको आप लगा लो, इसकी ऑप्टिमाइजेशन जैसी भी है, थोड़ा सा हल्का सा अच्छा आपको मिल जाएगा, बट हीट होता है थोड़ा सा। आप कैमरा यूज करोगे तो भी हीट होएगा, थोड़ा बहुत गेमिंग खेलोगे तो भी हीट होगा, और अगर आप इसको 15-20 मिनट आधा घंटा घंटा से चला रहे हो तो भी थोड़ा सा हीट होगा, थोड़ा सा ज्यादा नहीं बट हीट होता है थोड़ा सा। आप इसके अंदर बैटल ग्राउंड के अंदर एच डी आर एक्सट्रीम के अंदर खेल सकते हो, बट मैं नहीं कहूंगा कि ये गेमिंग फोन है, आपको चार्जिंग लगाए रखना पड़ेगा और उससे फिर आपकी बैटरी की हेल्थ भी खराब होएगी। अब धीरे धीरे सैमसंग में भी आपको पता लगने लग जाएगा कि बैटरी हेल्थ कैसे चेक करते हैं। आ जाएगा भाई, सभी निकालेंगे, एप्पल ने निकाल दिया तो। 25 वोट की स्लो चार्जिंग आपको इसके अंदर मिलती है और 15 वोट की वायरलेस चार्जिंग मिलती है। वायरलेस चार्जिंग, ये वाली वायरलेस चार्जिंग।
और 4.5 वाट की रिवर्स वायरलेस चार्जिंग। भाई खुद के तो इसके लाले लगे पड़े हैं बैटरी के, दूसरों को चार्ज करेगा ये। फीचर तो दे दिए, बैटरी भी दे देते भाई, एक चार हजार एम एच और डाल दो इसमें, बहुत वजन हो जाएगा भाई, ऐसे उठाना पड़ेगा फिर ये। इसके यहाँ से लेके यहाँ तक एक हैंडल बनाएंगे, उससे ये पकड़ के लेके जाना पड़ेगा फिर ऐसे ऐसे। वुमेन्स फोन हो जाएगा फिर ये। साउंड की क्वालिटी लास्ट ईयर वाले जैसी है, थोड़ा सा इंप्रूव करना चाहिए था। अब जो लेटेस्ट फोन आ रहे हैं, जो सैमसंग का खुद का 23 अल्ट्रा है, उसकी भी तेज आवाज है। आप आईफोन को लगा लो 14 प्रो मैक्स को, उसकी भी इससे तेज आवाज है। अगर मेरी मानो ना तो बोस के स्पीकर डाल दो इसमें, मजा आ जाएगा भाई। दोस्तों अब बात कर ली जाए कैमरा की, वही लास्ट ईयर वाले कैमरा। भाई क्या बात कर रहे हो भाई, नहीं नहीं झूठ नहीं बोल रहा भाई, वही कैमरा लास्ट ईयर वाले। एक तो सेल्फी वाला कैमरा बाहर है 10 वाला, एक 4 का अंदर दे रखा है और 3 बाहर दे रखे हैं, पांच पांच कैमरा है। रिजल्ट्स भी फिर लास्ट ईयर वाले हैं, थोड़ा यूआई के अंदर चेंज कर देते हैं, थोड़ा बहुत ट्विच डाल देते हैं, सेम fold 5 के हिसाब से थोड़ी बहुत ट्यूनिंग कर देते हैं, जो कि fold 4 के अंदर भी आ जाएगी। फ्लिप 5 से अच्छा कैमरा है इसका। एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा वाला जो कैमरा है ना, उससे हल्का सा कम इस फोन का कैमरा लगा लो आप। रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आते हैं डे नाइट्स के अंदर, दिन के अंदर, रात के अंदर डिसेंट शॉट्स हैं, मजा आ जाएगा आपको। ऐसी बात नहीं है कि गंदे कैमरे हैं, बिल्कुल भी गंदे नहीं है। नाइट शॉट्स भी काफ़ी अच्छे हैं, डिटेलिंग काफ़ी सही है। वैसे तो ये कैमरा फ़ोन नहीं होते, ये ना गेमिंग फ़ोन होते हैं, पता नहीं कौन से फ़ोन होते हैं भाई। आप क्या यूज़ करोगे इस फ़ोन का, मेरे को कमेंट करके बताना, और लाइक सब्सक्राइब भी कर देना ताकि मेरे को थोड़ी मोटिवेशन मिलती रहे और ये अजीब से फ़ोन मैं और लाता रहूँ आपके लिए। तो दोस्तों कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। फ़ोन को पॉलिश किया गया है, पॉलिश का मतलब क्या है, ये हिंज को बदल दिया गया है, डिजाइन सेम रखा गया है, कैमरा सेम रखे गए हैं, बैटरी सेम रखी गई है, डिस्प्ले सेम रखी गई है, गैप थोड़ा सा फोन के अंदर कम कर दिया। fold 4 अगर आपके पास है तो आप इस फोन को स्किप भी कर सकते हो, ऐसी कोई ब्रेकिंग डील नहीं डाल रखी इसके अंदर। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही और आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।